हेलो एवरीवन, मैं हूँ Dr Subhankar Swain, consultant psychiatrist. आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में हम बात करें। बहुत लोग इससे परेशान हैं, लाखों लोग इम्पैक्ट होते हैं इससे, हमारे देश में नहीं दुनिया भर में लाखों लोग इम्पैक्ट होते हैं। टॉपिक का नाम है Mobile phone addiction. तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये क्यों होता है, धीरे-धीरे कैसे बढ़ता है और जो ब्रेन में क्या-क्या चेंजेस आता है Mobile phone addiction से और इसका ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं, प्रिवेंशन कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में हम बात करेंगे। अगर आप अपना फ़ोन दिन भर पकड़ के रहते हैं, दिन भर यूज़ करते रहते हैं, या आपके फ्रेंड्स या फैमिली में अगर कोई फ़ोन का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, ज़रूर देखें। पहले हम बात करते हैं मोबाइल फ़ोन के बारे में। आजकल के डिजिटल एज में मोबाइल फ़ोन एक नेसेसरी इंस्ट्रूमेंट है, गैजेट है। जैसे उसके बहुत अच्छे फीचर्स होते हैं, जैसे कि आप कुछ डिजिटल रिसर्च कर रहे हैं, बहुत लोग पढ़ाई करते हैं, ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं, कुछ एजुकेशनल वीडियो देख रहे हैं, आप ऑनलाइन कुछ ऑर्डर करते हैं, मतलब घर का इलेक्ट्रिसिटी बिल भी पे करते हैं ऑनलाइन, उसमें फ़ोन यूज़ होता है। ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स हैं मोबाइल फ़ोन के। तो प्रॉब्लम, प्रॉब्लमेटिक जो फ़ोन यूज़ कब बोला जाता है, जब ये बहुत एक्सेसिव हो जाता है और कंपल्सिव हो जाता है। बहुत ज़्यादा मात्रा में आप फ़ोन यूज़ कर रहे हैं और फ़ोन के बिना आप अपने लाइफ को इमेजिन भी नहीं कर पा रहे हैं, एक मिनट भी फ़ोन आपका साइड में नहीं रह रहा है। ये सब आपके लाइफ को इंटरफेयर कर रहा है, जैसे कि आपके पढ़ाई में, अ, इंटरफेयर कर रहा है, डिस्टर्ब कर रहा है, आपके काम में डिस्टर्ब कर रहा है, आपका जो लाइफ है, जो फिजिकल एक्टिविटी उसमें डिस्टर्ब कर रहा है, और आपके जो रिलेशनशिप्स हैं, जैसे कि आपके पेरेंट्स के साथ रिलेशनशिप है, या आपके पार्टनर के साथ रिलेशनशिप है, या आपके फ्रेंड्स के साथ जो रिलेशनशिप है, उसमें डिस्टर्बेंस हो रहा है। अगर ये सब डिस्टर्बेंसेस हो रहे हैं तो उसे प्रॉब्लमेटिक स्मार्टफोन यूज बोला जाता है। आपको Mobile phone addiction है, आपको कैसे पता चलेगा, या आपके फ्रेंड्स या फैमिली में अगर किसी को है, तो पहला सिम्टम्स होता है, पहला सिम्टम साइन है pre occupation with phone use. मतलब आपके दिमाग में, आपके, अ, माइंड में बस फ़ोन यूज़ के बारे में और कुछ ज़्यादा थॉट्स नहीं आ रहे हैं। दिन भर आप यही सोचते रहते हैं कि मतलब मैं फ़ोन कब यूज़ करूं, फ़ोन से मतलब मुझे मज़ा आ रहा है, दिन भर फ़ोन के ख्यालों में आप रहते हैं। और दूसरा है सिम्टम साइन, वो होता है लॉस ऑफ कंट्रोल। आप बहुत बार ट्राई कर चुके हैं कि मैं अपना स्क्रीन टाइम कम, कम कर देता हूँ, आज से मतलब मैं एक घंटे से ज़्यादा फ़ोन यूज़ नहीं करूँगा, फिर भी आपका कंट्रोल कुछ नहीं है। आप एक घंटे से मतलब कंट्रोल नहीं कर पाते, आप दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, छः घंटा फ़ोन यूज़ करते हैं। थर्ड पॉइंट होता है नेग्लेक्टिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज।
आपके जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर आप स्कूल गोइंग स्टूडेंट हैं, आपका काम होता है पढ़ाई करना, होमवर्क करना, आप उसको नहीं कर पा रहे। अगर आप ऑफिस जाते हैं, ऑफिस का काम अच्छे से टाइम पे नहीं कर पा रहे हैं। आपके जो सोशल ऑब्लिगेशंस हैं, आपके पेरेंट्स के लिए कुछ करना है, उनको हॉस्पिटल लेके जाना है, उनको नहीं लेके जा पा रहे हैं आप। तो अगर ये सब आप नेगलेक्ट कर रहे हैं तो वो एक भी साइन होता है। फोर्थ पॉइंट होता है विड्रॉल सिम्टम्स। विड्रॉल सिम्टम्स में क्या होता है, अगर आप फ़ोन यूज़ नहीं कर रहे हैं, आपको चिड़चिड़ापन फील होगा, आप इरिटेबल फील होंगे, आपको बेचैनी फील होगी और आपको एक अनकंफर्टेबल महसूस होगा, अच्छा महसूस नहीं होगा। ये सब Phone addiction के सिम्टम साइन हो सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट होता है इंटरफेरेंस विथ स्लीप। अगर आप नींद पे मतलब बेड पे जा रहे हैं, आप फ़ोन बार बार यूज़ कर रहे हैं, नींद लग रहा है फिर भी आप मतलब फ़ोन यूज़ करते जा रहे हैं, नींद को कंट्रोल करके आप फ़ोन ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, बीच कुछ भी नोटिफिकेशन आ रहा है तो आपको नींद लग रहा है, फिर से उठ के वो नोटिफिकेशन चेक कर रहे हैं कि क्या क्या नोटिफिकेशन है, मैं देखता हूँ। तो ऐसे एक्टिविटी से स्लीप का क्वालिटी भी कम होता है। और सिक्स्थ पॉइंट होता है एस्केलेशन। एस्केलेशन में होता है कि आपको पहले दो घंटे फ़ोन यूज़ करते थे, आपको थोड़ा सेटिस्फेक्शन लगता था, आजकल आपको धीरे धीरे उसका बढ़ता जाता है। जैसे कि आप दो घंटे में आपको मज़ा नहीं आ रहा है, आप तीन घंटा फ़ोन यूज़ करेंगे, धीरे धीरे तीन घंटे से भी मज़ा नहीं आएगा, आप चार घंटे छः घंटे ऐसे फ़ोन यूज़ करते जाएंगे, उसे एस्केलेशन बोला जाता है। ये एक साइन सिम्टम होता है। और एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, उसे बोला जाता है रिवेंज बेड टाइम प्रोक्रेस्टिनेशन। जैसे कि मतलब एक एग्जांपल देता हूँ आप लोगों को, मतलब आप बहुत बिजी रहते हैं दिन भर, आप मतलब ऑफिस में काम करते रहते हैं, आपके लिए खुद के लिए मतलब आपको लगता है कि मैं रिलैक्स करने के लिए मेरे पास कुछ टाइम नहीं है। तो आप जब आएंगे बेड पे तो आपको लगेगा कि चलो अभी मुझे अपने लिए टाइम मिला, तो आपको नींद लग रहा है, फिर भी आप नींद को काट के नींद का जो टाइम होता है उसको मतलब आप माइनस करके फ़ोन यूज़ करेंगे आपको, तो उसे बोला जाता है रिवेंज बेड टाइम प्रोक्रेस्टिनेशन। तो उससे क्या होगा, नींद की क्वालिटी आपकी खराब होगी, नेक्स्ट डे आप लेथर्जिक फील करेंगे, फटीग फील करेंगे, आपका दिन अच्छा नहीं जाएगा, काम में फोकस नहीं कर पाएंगे। और ये भी देखा जाता है बहुत केसेस में, जैसे कि होम मेकर्स होते हैं, लेडीज होते हैं घर में, वो घर में बहुत बिजी रहते हैं, दिन भर घर का काम करेंगे, फिर बच्चों की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो लेते हैं। तो जब बेड पे जाते हैं, बच्चे जब सो जाते हैं, उनके माइंड में आता है कि चलो मुझे अब अच्छा लग रहा है, मुझे अभी खुद के लिए टाइम मिला है, दिन भर मुझे खुद के लिए टाइम नहीं था, अभी मैं फ़ोन देखूंगी। फिर वो मतलब इंस्टा में जो रील्स होते हैं उसको स्क्रॉल करते जाएंगे करते जाएंगे, नींद आ रहा है फिर भी स्क्रॉल करते जाएंगे, क्योंकि मुझे अभी खुद के लिए टाइम मिला है तो मैं उसका मतलब अच्छे से यूटिलाइज करूंगी। तो उससे क्या होता है, स्लीप का क्वालिटी बहुत ख़राब हो जाता है, अगले दिन भी आप फ्रेश महसूस नहीं करेंगे और एक Behavioural addiction बढ़ जाता है, धीरे धीरे फ़ोन यूज़ आपका बढ़ जाता है। ये जो Phone addiction होता है, इसका मतलब साइंस क्या होता है, मतलब ये दिमाग पे क्या असर डालता है। पहला होता है डोपामिन एंड रिवार्ड पाथवेज। जब आप कुछ मतलब नया कंटेंट देखते हैं, जैसे कि कोई नया रील हो गया या कोई अच्छा सा एक शॉर्ट्स है, आपको मज़ा आ रहा है, आप मतलब कुछ मीम जो वीडियोस होते हैं उसको देख रहे हो, आपको मज़ा आ रहा है। तो ये क्या करता है, आपकी जो रिवार्ड पाथवे होता है उसमें डोपामिन का सिक्रेशन होता है। जब डोपामिन झरता है तो एक अच्छा लगता है इंसान को, मज़ा आता है। पर प्रॉब्लम ये है कि जो हमारा जो ब्रेन होता है बहुत लालची होता है, बहुत ग्रीडी होता है। तो अगर ब्रेन को मज़ा आ रहा है तो ब्रेन आपको सिग्नल देगा कि मतलब ये जो एक्टिविटी तूने अभी किया वो फिर से रिपीट कर। तो ब्रेन बोलेगा कि चलो और एक रील देख लेते हैं, एक रील देख लिए और एक रील देखते हैं, ऐसे करके बार बार आप मतलब रील स्क्रॉल करते जाएंगे, देखते जाएंगे। तो मतलब एक लूप बन जाता है कि मतलब एक कंपल्सिव एक्शन बन जाता है, आप उसको कंट्रोल नहीं कर पाते। ब्रेन को मजा आ रहा है, आप रील्स देखते जा रहे हैं और इसे बोला जाता है डोपामिन रिवार्ड पाथवे। फिर एक कॉन्सेप्ट आता है जो आपके फोन यूज करते हैं उसमें ब्लू लाइट एमिशन होता है, ब्लू लाइट निकलता है और ये जो ब्रेन में जाके मेलाटोनिन जो सिक्रेशन होता है उसको इंटरफेयर करता है। मेलाटोनिन हार्मोन स्लीप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अच्छी क्वालिटी स्लीप के लिए बहुत ही उसका रोल रहता है। अगर उसका इंटरफेरेंस हो गया तो आपके जो स्लीप की क्वालिटी है बहुत कम हो जाएगी। उसके बाद होता है हाइपर अराउजल। जैसे कि आप कुछ मतलब ऐसा एक न्यूज़ देख लिए कि वीडियो देख लिए, जैसे कि मतलब कुछ हाँ, कहीं पे एक मर्डर स्टोरी है उसके बारे में है, या कुछ डिस्टर्बिंग न्यूज़ अगर आप रात में पढ़ लिए, अगर कोई भयानक या हॉरर टाइप का कुछ कंटेंट आप रात में देख लिए, तो ब्रेन स्टिमुलेट हो जाता है, ब्रेन एक अलर्ट स्टेज में आ जाएगा, एक्साइटेड स्टेज में आ जाएगा। आपको एक्साइटेड हो जाएगा तो ब्रेन को नींद नहीं आएगा, स्लीप की क्वालिटी खराब होता है उसमें। अगर आपको Mobile phone addiction है तो उसके लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं। पहला पॉइंट होता है जो स्क्रीन टाइम है उसको आप लिमिट करेंगे। लिमिट बहुत तरीके से आप कर सकते हैं, जैसे कि अ, अगर आईफोन यूज़ करते हैं तो उसमें एक स्क्रीन टाइम ऐप होता है, उसका आप यूज़ कर सकते हैं। अगर एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं तो उसमें एक ऐप आता है डिजिटल वेलबींग, उसका अगर यूज़ कर सकते हैं और ट्रैक करेंगे। देखिए जैसे कि अगर आप बहुत इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो इंस्टाग्राम का आप स्क्रीन टाइम सेट कर दीजिए कि दिन में आधा घंटा मैं इंस्टाग्राम यूज़ करूँगा। तो उसके बाद अगर नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आज दिन का आधा घंटा हो गया तो उसके बाद बंद कर दीजिए। अगर आप बहुत यूट्यूब देखते हैं तो सेट कर दीजिए दिन में 40 मिनट से ज़्यादा मैं यूट्यूब नहीं देखूंगा। तो स्क्रीन टाइम जब अलर्ट आ जाएगा तो आप उसके बाद तुरंत उसको बंद कर दीजिए। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है स्क्रीन टाइम जो कॉन्सेप्ट है उसको आप धीरे-धीरे सेट करेंगे, खुद के कंट्रोल में अपने लाइफ को लेंगे। जो स्लीप रूटीन है उसको अच्छे से आप फॉलो कीजिए, मेंटेन कीजिए। जैसे कि अगर आपको नींद आ रहा है तो आप अगर आप एक सेट कर दीजिए कि मुझे 11 बजे या साढ़े दस बजे हर रोज़ सोना है, तो उस टाइम आप रेगुलर सो जाइए। दिन भर फ़ोन यूज़ किए हैं कि नहीं किए हैं तो उससे आपको कुछ मतलब नहीं रहना चाहिए। अगर आपका टाइम हो गया आपको सोना है। इससे मतलब ब्रेन को एक सिग्नल जाएगा कि ये इस इंसान को फ़ोन की अभी ज़रूरत नहीं है, धीरे-धीरे ब्रेन की ट्रेनिंग हो जाएगी। और एक होता है थर्ड पॉइंट होता है, उसको कर, उसको वो होता है टर्न ऑफ नोटिफिकेशंस। बहुत सारे नोटिफिकेशंस हमारे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होता है। जैसे कि आपका इंस्टाग्राम में किसी ने पोस्ट लाइक किया है उसका नोटिफिकेशन आएगा, फेसबुक में किसी ने लाइक किया उसका नोटिफिकेशन आएगा। तो वो जो नोटिफिकेशंस होते हैं उसको आप ऑफ कर सकते हैं, आपके लाइफ के लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। और बाकी जो मतलब कुछ ऐप के जो नोटिफिकेशंस आते हैं, जैसे कि जोमेटो का है, आएगा कि आपके पास आज बिरयानी खाते हैं, तो ऐसे मतलब जो कुछ ऐप के नोटिफिकेशन आप ऑफ कर सकते हैं, तो इससे आपका डिस्ट्रैक्शन कम होगा, फ़ोन यूज़ भी कम होगा। और एक इम्पोर्टेंट रूल होता है जिसे बोला जाता है ट्वेंटी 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 रूल। हर 20 मिनट में आप 20 सेकंड के लिए जो मतलब सामने 20 फुट डिस्टेंस है उसको देखना है। आप डिस्टेंस में आगे देखेंगे, इससे क्या होता है, जो आंख में जो स्ट्रेन होता है, आप ज़्यादा दिन भर फ़ोन देखेंगे आंख में स्ट्रेन आता है, तो 20 सेकंड तक सामने सीधा देखेंगे 20 फुट डिस्टेंस में, तो आप आंखों को रिलैक्स फील होगा और आपका जो फ़ोन का जो पैटर्न जो बना हुआ है एडिक्शन का, उसका भी ब्रेक होगा। और एक पॉइंट है वो होता है फ़ोन फ्री जोन्स आपके घर में कुछ रहने चाहिए। जैसे कि मतलब आप अगर ऐसा एक रूम है जो स्टडी रूम होता है, उसमें फ़ोन फ्री जोन बना सकते हैं। उस रूम में बस बुक्स पढ़े जाएंगे या फैमिली में बातें किए जाएंगे। या बेडरूम में, बेडरूम में अगर सोते टाइम आप फ़ोन लेके नहीं जाएंगे, और खाने खाते टाइम खाते टाइम बहुत लोग फ़ोन यूज़ करते हैं, उसका भी बंद करना ज़रूरी रहता है। आप अपने फैमिली के हिसाब से, आपके सब सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से ये सब रूल्स बना सकते हैं। और बहुत टाइम हम देखते हैं कि पेरेंट्स पूछते हैं हमें कि सर बच्चे बहुत फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, मेरा बच्चा बहुत फ़ोन यूज़ कर रहा है। तो बहुत टाइम हम देखते हैं कि जो प्रॉब्लम जो ओरिजिनेट होता है यूजुअली पेरेंट्स से ही होता है। और बहुत पेरेंट्स ऐसे होते हैं जैसे कि मतलब वो दिन भर वो बहुत फ़ोन यूज़ करते हैं, तो बच्चे उनको देख के ही सीखते हैं। पेरेंट्स बोलेंगे तो उनकी बात नहीं सुनेंगे क्योंकि वो पेरेंट्स से देख के ही सीख रहे हैं। और बहुत टाइम ये भी देखा गया कि बहुत कम एज में बच्चों को बहुत ज़्यादा टाइम फ़ोन दिया जाता है। बहुत पेरेंट्स बिजी रहते हैं, अपने काम में बिजी रहेंगे, जो मदर है वो घर के काम में बिजी रहेंगे, तो बच्चों को उस टाइम फ़ोन दे देते हैं और बोलते हैं जाओ तुम बेटा फ़ोन देखो। उससे धीरे धीरे फ़ोन का एडिक्शन बढ़ता जाता है। तो उसके बदले आप क्या कर सकते हैं, इसके बदले आप बच्चों को मतलब जो स्टोरी बुक्स होते हैं वो दे सकते हैं, ड्राइंग है, पेंटिंग है, वो करवा सकते हैं। या जो मतलब कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी है उसे मतलब अगर आप बिजी हैं तो उसे कोई बैडमिंटन कोर्ट में छोड़ दीजिए, अगर पास में बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं उनके साथ छोड़ दे सकते हैं। आपके मतलब एनवायरनमेंट में जो भी पॉसिबल हो, जो भी फिजिबल है, एक ऐसी एक्टिविटी, दो तीन ऐसी एक्टिविटी आप बच्चों को करने के लिए बोलेंगे तो धीरे धीरे जो फ़ोन से जो उनको मज़ा आ रहा है बच्चों को, वो कम हो जाएगा, उनको वो एंजॉय करने लगेंगे। जैसे कि वो कुछ बच्चे पेंटिंग एंजॉय करने लगेंगे, कुछ बच्चे मतलब बैडमिंटन में एक्सपर्ट बन सकते हैं। ऐसी एक्टिविटी बच्चों के लिए ज़रूरी रहता है। और एक कॉन्सेप्ट है mindfulness and digital detox. Mindfulness जो एक टाइप का मेडिटेशन होता है, उसको प्रैक्टिस करेंगे तो डिस्ट्रैक्शन कम होगा। डिजिटल डिटॉक्स होता है, वीकली एक दिन आप डिसाइड करिए कि मतलब आज सुबह नौ बजे से लेके रात के नौ बजे तक उस दिन हम फ़ोन टोटली यूज़ नहीं करेंगे, फ़ोन ऑफलाइन मोड में रहेगा, इंटरनेट नहीं देखेंगे। तो ये सब करेंगे तो आपका ब्रेन रीवायर होगा, धीरे धीरे इम्प्रूवमेंट होगा Phone addiction से। मतलब इस वीडियो में आप लोगों को बोला कि मतलब Mobile phone addiction क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, इसके मतलब जो प्रिवेंशन स्ट्रेटेजीज क्या क्या होते हैं, कैसे आप मतलब इम्प्रूव कर सकते हैं। और कुछ केसेस में हम देखते हैं, पाए जाते हैं सीवियर साइकोलॉजिकल इश्यूज रहते हैं, जैसे कि एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है या बाइपोलर डिसऑर्डर है। तो बहुत टाइम देखा जाता है कि फ़ोन का यूज़ बहुत बढ़ जाता है, तो उसके लिए ट्रीटमेंट अलग टाइप के हो सकते हैं, जैसे कि कुछ मेडिसिन्स होते हैं, मेडिसिन से भी कुछ केसेस में इम्प्रूवमेंट पाया जाता है। और कुछ केसेस में देखा गया है कि सीबीटी होता है, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी है, या माइंडफुलनेस बेस्ड स्ट्रेस रिडक्शन एक थेरेपी है। तो ऐसे अलग अलग टाइप के थेरेपीज हैं, बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ मेडिसिन हैं जो कि हेल्पफुल हो सकते हैं Mobile phone addiction में। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये Mobile phone addiction, बहुत ही ज़रूरी है आजकल के ज़माने में, बहुत ही ज़रूरी है। आप बचपन से ही बच्चों को गाइड करें, क्योंकि मतलब वो आगे जाके फ़ोन जो एडिक्शन होता है, Mobile phone addiction से बचे। अगर अगर आपका प्रॉब्लम हो रहा है, आप खुद को भी चेंज कीजिए, लाइफ को चेंज कीजिए, लाइफ में एक्सरसाइज ऐड कीजिए, कुछ मीनिंगफुल एक्टिविटी कीजिए, दुनिया को बाहर जाके देखिए, मतलब फ़ोन से बाहर निकल के दुनिया देखिए। अगर ये आप वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें। Thank you.